तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम इशेंदु है एंड welcome to Simplicrack. दोस्तों, फोक डांसेस के Mnemonics Series में आज हम लोग पहुंचे हैं ASSAM। ASSAM की बात करें तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कल्चर है, बहुत ही अच्छे अच्छे डांस फॉर्म्स हैं, वहाँ पे क्लासिकल डांसेस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ASSAM की बात करें फोक डांसेस की, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे बागुरुम्बा डांस। दोस्तों ये डांस नेचर को डिवोटेड होता है, जैसे बर्ड्स हो गए, एनिमल्स हो गए, ठीक है। और ये कब किया जाता है? तो ये बैसाखू फेस्टिवल, जिसको बैसाख कहते हैं ना, ठीक है। तो आप एक दो चार चीज़ें याद रखना, अगर ये ये क्वेश्चंस आते बहुत ज़्यादा हैं एग्जाम्स में, इसलिए मैं आपको बता दूं। देखिए, बी फॉर बागुरुम्बा, ये बी फॉर बोडो, ये बोडो कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है। और एक फेस्टिवल होता है जिसका नाम है आ, ये वैशाख, बैसाख को बैसाखू कहते हैं, ठीक है। बेसिकली ये बैसाख है और न्यू ईयर का जो स्टार्टिंग होता है ना, first of April I believe. तो आपका ये बागुरुम्बा डांस हो गया। उसके बाद आता है अली आई लियांग डांस। ये अली आई लियांग की डांस करें तो देखो, अली का लिटरली मीनिंग होता है सीड, ये हार्वेस्ट फेस्टिवल के दौरान किया जाता है। आई का मतलब होता है फ्रूट और लियांग का मतलब होता है सोइंग। ये भी आपको इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा अजीब नाम है अली आई लियांग, लेकिन आपको याद रहेगा। फिर आता है ओजापल्ली डांस। ओजापल्ली डांस जो होता है ना, वो एक तरीके का कोरस सिंगिंग होता है, बहुत लोग मिल के गाते हैं इसको। ओजा लीडर होता है और पल्ली असिस्टेंट होता है, ठीक है। फिर आता है देवधानी डांस, बहुत इंपॉर्टेंट डांस है। और ये स्नेक गॉडेस होती है, नाम है उनका मनसा, उन उनको खुश करने के लिए डांस किया जाता है। उसके बाद आता है झूमर नाच और चाय बगान नाच। दोस्तों अभी झारखंड वाली वीडियो में आपने देखा होगा झूमर नाच, ठीक है, जो कि बहुत ही कॉमन डांस है। तो यहाँ पे झूमर नाच है और चाय बगान झूमर नाच भी इसको कहते हैं कि जो महिलाएं इसको डांस करती हैं उनके जो ऑर्नामेंट्स होते हैं ना, वो झूमुर झूमुर बजते हैं, दैट्स वाई इट्स झूमर नाच, ठीक है। उसके बाद आता है नट पूजा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़े एग्जाम में पूछ पूछा है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड कर दिया। जो नट पूजा कहाँ का डांस है? आंसर is ASSAM, ठीक है। उसके बाद आता है भोरताल, ठीक है। ये मतलब बेसिकली शंकर देव के जो कल्चर है ना, उसको प्रमोट करने के लिए ये डांस किया जाता है। और उसके बाद आता है खम्बालिम। तो इसमें दो रोज़ होते हैं, दो लाइनें होती हैं, एक तरफ मेन होते हैं और एक तरफ वुमेन होती हैं, ठीक है। और जब हम लोग मणिपुर वाला डांस देखेंगे तो वहाँ पे एक खम्बा तोईबी डांस होता है, ठीक है, जो कि वहाँ का एक स्टोरी है, बहुत ही फेमस स्टोरी है, आ, उसी पे बेस्ड ये डांस फॉर्म है। तो वो मणिपुर वाले में हम लोग देखेंगे। यहाँ पे खम्बालिम। तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो क्लासिकल डांस वाली वीडियो है उसको जाकर आप ज़रूर देखो, क्योंकि उसमें आपको बहुत सारे और डांसेस देखने को मिलेंगे जो कि जिसके क्वेश्चंस बहुत आते हैं। जैसे क्लासिकल डांसेस में आपको हो गया सतरिया, ठीक है, सतरिया हो गया, और अदर अदर कीवर्ड्स जो अदर कीवर्ड्स जो ASSAM से रिलेटेड हैं, जैसे गमछा हो गया, अ, शंकर देव, चैतन्य महाप्रभु, गौड़ीय संप्रदाय, ये सब चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो प्लीज़ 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 आप जाएं वहाँ पे देखें। अपार्ट फ्रॉम that आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है ASSAM से रिलेटेड, खासकर Folk Dances और क्लासिकल डांस में। दोस्तों ASSAM का सबसे इंपॉर्टेंट Folk Dance जिसे हम बिहू कहते हैं, तो मैंने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली कर रखा है नए new year festivals and dances वाले Video में, ठीक है। तो आप उसमें जाके देखो, उसके बिहू के जो तीन प्रकार हैं, रोंगाली बिहू, बोहाग बिहू और कटी बिहू, उसको हमने अच्छे से कवर कर रखा है। उस Video को जाके आप जरूर देखना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग Visualization Technique से इसको याद करने की कोशिश करेंगे। और इस अगले दो मिनट के बाद I am sure that अगर आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन दिख गया कहीं पे भी, ठीक है, तो आप टिक लगा के आओगे, I guarantee you this thing, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए एक बागड़ बिल्ली है, ठीक है, जो कि जिसके पंख लगे हुए हैं, ये ASSAM के चाय बागान में ही देखने को मिलते हैं। ये सारे कैरेक्टर्स आपको ASSAM के चाय बागान में ही देखने को मिलेंगे। तो आप इससे बागरुम्बा डांस याद रखने को मदद मिलेगा। देखो ये बिल्ली नाच रही है ना, ये बागड़ बिल्ली है, ठीक है। तो ये आपको ASSAM में ही दिखती है। और जैसा कि बागुरुम्बा डांस मतलब is devoted to the nature, animals, birds, तो ये एक kind of combination of all है, ठीक है। आपको ASSAM के चाय बागान में कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल वाला जो बर्ड और एनिमल का मिक्सचर है ये आपको देखने को मिलेगा, बागुरुम्बा याद रहेगा आपको। उसके बाद आता है अली आई लियांग डांस। ये मोहम्मद अली ASSAM के चाय बागान में बॉक्सिंग करते हुए आपको नजर आते हैं, ठीक है। ये सुबह सुबह प्रैक्टिस करने के लिए वहाँ पे जाते हैं, आपको याद रहेगा तो मोहम्मद अली कहाँ दिखे थे आपको, तो दिखे थे ASSAM के चाय बागान में। फिर ओझा सर हैं, अवध ओझा सर बहुत ही फेमस सर हैं यूपीएससी के, ठीक है। ये यहाँ पे ओझा पल्ली डांस करते हुए नजर आते हैं। और ओझा का मतलब एज अ जो लीडर होता है, इनके अंदर में लीडरशिप क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है, तो इससे आप याद रख सकते हैं। जो आ, ASSAM के चाय बागान में ओझा सर बड़ा सा ढोल ओझा पल्ली वाले बजाते रहते हैं। और ये गमछा, ये अब ये भी आप याद रखना जो गमछा लिए हुए हैं, ठीक है। फिर आता है देवधानी डांस। देव एक देवता हैं जो यहाँ पे ASSAM के चाय बागान में ही प्रकट होते हैं, जिनके सर पे धनिया उगा हुआ है, ठीक है। तो इसे आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, जो एक देवता है जिनके सर पे धनिया है, ठीक है, और ये देवधानी डांस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिर आता है झूमर नाच। यहाँ पे जिसको चाय बागान झूमर नाच भी कहते हैं, तो यहाँ पे चाय बागान में एक महिला है जो चाय को जो चुनने का काम करती हैं। उनके बड़े बड़े झूमर हैं कान के, जो झूमर झूमर बजते हैं, ठीक है, और ये झूमर नाच करती हैं। और ये कैरी क्या की हुई हैं, तो ये एक नट कैरी किए हुए हैं, जो शुरू में जो हार्वेस्ट होता है ASSAM के चाय का, तो उसको उस समय में नट की पूजा की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एज अ सिंबॉलिक आपको यहाँ पे दिख रहा होगा और इससे आप नट पूजा याद रखते हैं। फिर ये जो ASSAM का जो एरिया है, यहाँ पे आपको एक बड़ा सा बॉटल देखने को मिलता है, ठीक है, यहाँ पे। और ये लैंडमार्क है इस एरिया का, तो ये जो कि आपको भोरताल डांस को रिप्रेजेंट करता है, तो इससे आप भोरताल डांस याद रख सकते हैं। और ऊपर में एक लाइम लगा हुआ है, ठीक है, और जो कि और इससे तार निकल के बिजली की तार एक खंबे से जुड़ी हुई है यहाँ पे, जो आपको खंबा लिम डांस, ये जो लाइम है और खंबा है, ये दोनों मिलके खंबा लिम खम्बालिम जो है आ, आपको याद रहेगा इससे, जो खम्बालिम डांस है। तो ओवर यही यही सारे डांसेस हैं। तो हम लोग क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। ये जो बागर बिल्ली है उससे आप बागरुम्बा डांस रख लेना याद। उसके बाद मोहम्मद अली जो आपको चाय के बागान में दिख रहे हैं उसे अली आ, आ, आई लियांग हो गया। ओझा सर जो चाय बागान में ढोल बजा रहे हैं वो ओझा पल्ली डांस आपको याद रखने में मदद करेंगे। देवता हैं जो प्रकट हुए हैं धनिया लेके सर पे, वो देवधानी डांस आपको याद रखने में मदद करेगा। उसके बाद झूमर नाच हो गया, जो एक महिला है जो उसके कानों में इतने बड़े बड़े झूमर हैं, इतने बड़े झूमर हैं जो वो टकराते हैं आपस में और झूमर झूमर आवाज़ आती है। और फिर वो नट कैरी कर रही है पूजा करने के लिए क्योंकि फर्स्ट हार्वेस्ट है, तो ये नट पूजा आपको याद रहेगा, ठीक है। उसके बाद एक बड़ा सा बॉटल है एज अ लैंडमार्क, टावर की तरह बॉटल है जो कि आपको बोरतल या डांस याद रखने में मदद करेगा, जिसके ऊपर में एक लाइम लगा हुआ है और एक खंबे से जुड़ा हुआ है, बिजली के खंबे से, जिससे आपको खंबालिम डांस याद होना चाहिए। तो ओवरऑल ये रहा आ, आसाम। तो अगला स्टेट कौन सा होना चाहिए जिसके Folk Dances आपको और examination पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो क्विकली हमें बताएं। और अगर आपको ये कंटेंट काफ़ी यूनिक लगा तो kindly go ahead and subscribe to this channel, and I wish best of luck for your examination. Thank you very much. Bye.